देश दुनिया में मैं हूँ आपके साथ शुतिश रवास्तौ सिदे बाद इस्राइल और लिबनान की क्योंकि इस्राइली सेना ने हزबुला के एक और क्मांडर को ख़त्व करने का दावा किया है इस्राइले सेना ने काया कि शुर्वाती रिपोर्ट में हेजबुल्ला की बदर यूनिट के चीफ अबूरिदा की मारे जाने की संभावना और इससे इस्राइल के ऑपरेशन बेरूत का राउंड टू कहा जा रहा है क्या कुछ है मामरा देखे रिपोर्ट कौन है मुसाद का मैजिक मैन किसने दी नसराइला के हेड़कौर्टर में मौझूद होने की इनफॉर्मेशन हेजबुल्ला के भीतर कौन है वो भेदिया जिसने दी इस्राइल को नसराइला के लोकेशन की सठीक जानकारी किसने पहुँचाई इस्राइल डिफेंस फोर्ट को मिनट टू मिनट नसराइला के मौम्मेंट की सुचना डवाल एजेंट ने कैसे बेरूत में बैठे बैठे ले ली नसराइला की जान पूरी दुनिया हत्प्रफ है कैसे मारा गया हिजबुल्ला चेफ नसराइला वर्षो से सिर्फ स्क्रीन पर दिखले वाला नसराइला कहां रहता है कहां से वीडियो जारी करता है कहां बना है उसका गुप्त ठिकाना कब बैठता है एड़क्वार्टर में कब करता है मिटिंग इसराइल की खुफिया एजेंसी मुसाद बीज सालों से इसकी इन्फॉर्मेशन जुटा रही थी लेकि 26 सितंबर 2014 तक नसराइला मुसाद के रड़ार को चकमा देने में कामयाब होता रहा सवाल उठने हैं कि 27 सितंबर की रात ऐसा क्या हुआ कि नसराइला की लोकेशन मुसाद ने ट्रैक कर लिया आईडिएफ ने फाइटर प्लैन एफ-35 को बेरूत रवाना किया और नसराइला को ठिकाने लगा दिया कौन है वो भे दिया क्या है उसका नाम जिसने इसराइल को बताया नसराइला का लाइव लोकेशन 18 वर्षों से नसराइला अंडरग्राउंड था हिजबुला के टॉप कमांडों तक को पता नहीं होता था कि नसराइला कब कहां दिखाई देगा लेकिन मुसाद में फिर भी उसका काम तमाम कर दिया कहा जा रहा है के एजबुला के अंदर बैठे इसराइली सोस ने इसराइला का लोकेशन आईडियेफ के साथ शेयर किया आईडियेफ ने इसकी तदकाल सूचना बिन्यामी नेतनियाहू को दी लेकिन उस वक्त नेतनियाहू स्युक्त राश्ट में भाशन दे रहे थे इस बीच इसराइली एरफोस ने तैयारी शुरू कर दी A-35 फाइटर प्लेन में बंकर बस्टर बंक फिट कर दिया गया उधर भाशन खत्म होते ही नेतनियाहू ने फोन उठाया हुया हציר של הציר, המנוע המרכזी של ציר הרשע של איראן हुवान अशव हयो अद्रिखले हा तוכנית लाश्मदत इसराइल हु़ लो रक हופעל על ידי איראן, הרבה פעמים הוא גם מפעיל את איראן इसराइल अपने अस्तित्व के लिए चुनाओती बने दुश्मनों का काम तमाम करने में धर्ती पर सबसे तीज काम करने वारा देश है नसर अला को मारने इतना आसान नहीं था लेकिन जो आसान हो वो काम मुसाद के हिस्से नहीं आता है, देखें रपोर्ट नसर अला को मारना इतना आसान नहीं था, लेकिन जो आसान हो वो काम मुसाद के हिस्से नहीं आता, मुसाद तो वो है जो बतला लेने के लिए पंद्रह सालों तक अपने दुश्मन का पीशा करता है, उन्हें मौत के घाट उताता है जिन्होंने म्यूनिक उलम्पीक के दौरान उसके 11 खिलाडियों को मारा था 1972 की वो घटना पुरी दुनिया के सामने नजीर है कि मुसाद काम कैसे करता है फिलिस्तिन लिबरेशन और्गनाईजेशन यानि पेलो से जुड़े लोगों ने ऑपरेशन ब्लैक सेप्टमबर के तहती इसराईली खिलाडियों की हत्या कर दी मोसाद ने उन सभी लोगों के हत्या की योजना बनाई जो किसी तरह से ओपरेशन ब्लैक सेप्टमबर से जुरे थे इस मेशन को नाम दिया गया रैट आफ गॉड यानि इश्वर का कहर मुसाद के जल्टों ने आपरेशन ब्लैक सेटम्बर से जुड़े लोगों को दुनिया के कई देशों में घूम घूम कर मारा खुफिय एजेंसी मुसाद कितनी सटिक जानकारी के साथ काम करती है इसके अनेक उदाहरण है हमास चीफ इसमाईल हानिया को इरान ने अपनी राजधानी तेहरान में च्पा रखा था इरान के टॉप लिज्जे कमांडों का दस्ता जो रिवलोशनरी गाड से ठेउने हानिया की सुरक्षा में लगाया गया था लेकिन मुसाद के एजेंटों ने इस सुरक्षा दिवार में सीन्थ रखा दी हानिया की लाइव लोकेशन का पता लगाया हानिया अपने साथ तालो वाले बंद दरवाजे के भीतर बैठा बैठा धमाके में बुराता बढ़ गया इसराइल अपने स्तित्तों के लिए चुनावती बने दुश्मनों का काम तमाम करने में धर्ती पर सबसे तीज काम करने वाला देश्रे जादगोर के तरह काम करने वाला मुसाद यूही नहीं हरेत अंगेज आपरेशन के लिए चर्ची थे इसके संगठनात मंक्षमता, इसका सूचना तंत्र, इसके एजेंटों की बहादुरी और देश्र के प्रती समर्पन का भाव इन्हें दूसरी तमाम खुपिया एजींसियों से अलग करती है यहाँ यह समझना बहुत जरूरी है कि मुसाद आखिर आपरेशन को अंजाम कैसे देता है मुसाद के कुल छे डिपार्टमेंट है पहला है कलेक्शन डिपार्टमेंट जो जासूसी कारवाईयों को अंजाम देता है दूसरा है पॉलिटकल एक्शन एंड लाइसन डिपार्टमेंट जो राजनीतिक कदिविदियों को अंजाम देता है और दूसरे देशों की सरकारों से दीर करता है तीसरा है स्पेशल ऑपरेशन डिविजन यही डिपार्टमेंट मुसाद के लिए खतरनाक ऑपरेशन को अंजाम देता है चौथा है एलेपी डिपार्टमेंट जो साइकलोजिकल वारफेर और प्रॉपेगैंडा ऑपरेशन करता है पांच वा है टेक्नोलोजी डिपार्टमेंट जो मुसाद के लिए हत्यार गैजेट जैसी चीज़े डेवलफ करता है छटा है रिसर्च डिपार्टमेंट जो बैक डाउन से लेकर दूसरी चीज़ों की जानकारी एजेंसी को देता है कौडिनेशन का अगुत नमूना है खोफिया अजेंसी मुसाद और इसराइली सरकारी संगठन पर जान छिड़कती है यही कारण है कि मुसाद के अखरिब 7000 स्टाफ है इस जासूसी अजेंसी का सलाना बजट तीन बिलियन डॉलर के आसपास है रुपिया में यह राख्षी 250 अरब से जादा है मुसाद के सबसे टॉप रिंग के अफसर इसके डाइरेक्टर होते ही यह डाइरेक्टर की से अफसर शाही वाले कंतर में फंसे बिना सिधा प्रधार मंतरी को रिपोर्ट करते ही जबना सरलला के हेड़कोर्टर में मोजूद कुचना मिली तो नियू ओर ऑॉड़्न को अनज्जाम देन में इसी लिए से लिए बाई तालिस मिनट का वोकत लगा उर्ष program का बिञान है, एskुचक्शन.. मुड़ провयare ए? इस्थ्नक नोडिएन ay फ्रиновते तेम है, playfulन्य अता हुड़्न के हत्तु Ke?? एबने टी कि फ्र खबगरों थे 6 से ने क्विवरत ребhovlav में एंस सब्चार है जना लगर मेकन, मका अगर मका, हिसेग अगर हिसेग, हम अबिनीं अद कमा अतिकवोट अपोगगू. यसराइल बतनुपा, अनख्नु मनत्खिम, अनख्नु नखुशीं लामशीख लाकूत मरुवेनू, लाशीव लवतेम इतोशवेनू, अनख्जीर अद कोल खतुफेनू.